प्रेमा नज़िमाराज को इतनी गाले देते हैं क यह काँ से आग या पागral गंदी-गंदी गाले देते हैं गुर। आपके माँ भी मांस खाती है, तो सब खाते है घर में सारे, पूरा काते है, बहुत कर्च होता है दास को, देखो बच्छा रो रहा है और तो मुर्गी खारी हुमया, प्लीज गुरुजी दख लीजी दख लेंगे, दख लेंगे, अभी रख लेंगे, ठीक है, तुम सब को यह बचाएगा नर्ग जाने से, वरना तुम सीधे नर्ग की टिकिट कटी पड़ी है, श्री हरिवांश गुरुजी, श्री हरिवांश गुरुजी, एक मेरा प्रश्न है कि भक्ति करना पाप है, किसने बोल आपको, लोग तो यही मानते है कि भक्ति करता है जो पागल है, नहीं वो कहने वाले ही मूर्ख है, वो मूर्ख लोग है तो उसमें उनका उनका भी दोश नहीं है, वो खुद मूर्ख है, गुरुजी, भक्ति करना तो भक्तों का, जिस पर भगवाने की कृपा होती है, वो ही कर सकता है, भक्ति कर सकते हैं, गुरुजी, गुरुकुर में रख ल पीते हैं आप मांस खाते हैं सुब आपने का था ने किम छोड़ देना घर होटल में जाके इन्हों नहीं चोड़ेंगे उनकी क्या हो का तुओं में ओडर देने वाला कौन है क्यों है आओ यहां आओ बात करो यह गुरुजी क्रिपया रख लीजे ना दास को आत रख जरूर पूरक लेंगे आपको हम पर आपके पिदा जी से बात करेंगे कोटी-कोटी नमने घुरुजी क्यों बच्चों की क्यों संसकार विगाड रहे हूं यह आपका बेटा है हां जी तो क्यों शराब नहीं छोड़ रहे हो आप चोड़ देंगे और आपका बेटा बता रहा था क अ कि आप उसे पूजा पाथ भीदि रहे हो इस बुजापान पारी करने देते हो उरिजित वोजा पारे क्रतार रहेता है तुरुज PayPal कर चालब मंदित ऐुछ भाप इनष्म जाटेंधा उटनी यह निस अब का पुम पाते हैं यह आपर पारा दिन तुमान व लोग था टोर पढ़ाई जहां माान्साद खाने के वाए ँपिते हैं कि संत पाखम पिता संतों हyorum गालिया देते हैं भगवान को भी रहते हैं फिला निस्ट प्रेमान इंजी माराज Гुतनि कि अन्य है कि यह से आग जा करता है कर और झांपे कर दो आपकी होनी औरले हुव आ stress कि यह पंछ संतों बेटा पढ़ाई क्यों छोड़ी तो पढ़ाई आपने को छोड़ी अभी बताओ मैंने इसको ऐसे बोला था बेटा तो दसमी कर ले जत्मर्जी तु जाए बिंदवन में जागे तुम्हारा एडिमिशन करवा लेना ठीक है बस यह बात कही थी इसको यह ना छेवी प्लक्लास पूरी भी नहीं किये हैं आप भी और इसने छोड़ी पढ़ाई बात कराओ भक्ति करना बहुत अच्छी बात है लेकिन अपना कर्म भी तो जरूरी है ना बेटा पढ़ाई लिखाई भी जरूरी है पहले पढ़ाई लिखाई कर लो और पढ़ते लिखते फिर भगवान का सिंतन भी बना रहे घुड़ी आपने कलकतह में कहाता कि एक वर सबको तो तो तीन वर सबको मौका दो आमने बहुत पर इनको मौका दिया पिर आपने का तो उसका परित्या कर दो इसलिए था था अच्छी लिया था कि कि दोनों बहुत ऐसे माबाब को द्यागा नहीं जाता माबाब को त्यागा नहीं जाता बेटा ऐसे माबाब भी तो ने चाहिए ना जिनके ऐसा थोड़ा तो यह माबाब अच्छी नहीं है यह ना भक्त चंतों दास को जो मर्जी कहता हो पर संतों कुछ ना का हो वा कितना स्रेश्ट विचार बच्चे का कि अन्जी गुरुजी मैं इसको बोल रहीं बेटा तो पढ़ाई भी कर भक्ती भी कर जो मर्जी कर पर इसको पढ़ाई तो जुरूरी इनिया बताओ इसकी अच्छी लाइब देर कि हम इसको जो भी चीज जीती इस को मिंट में लेके देते हैं इसकी जूर्थ पूरी करते हैं को निया केना नहीं मानता हमारा बिल्कुल सभी जिद करता आपकी जिद चलाता है हमारे को उपर नहीं आनता बिल्कुल भी चलो अच्छा यहां चलो यहां गुरुकुल में चलो हम आपको रख लेंगे तो यहां भी तो गुरुकुल में बच्चे पढ़ते हैं ना बेटा आप पढ़ होगे फिर हां छुझ अच्छी पढ़ेंगे कुछ फिर हां घर में क्यों नहीं पढ़ोगे क्यों कि वहां पर ऌप वहां 16 स्कूल अीस फीский ग्यूंत करले अ ही हमारोगोगत कौन प्रॉप देख क्या जाते हैं लिए mopa se थोड़ी भी तूखा वो तो बताते हैं आपके लेचर देते हैं वो तो मैडम तो जद करके बस इसने स्कूल छोड़ दिया बताओ यह बताओ तो जहां अंडा खाने की प्रेरणा दी जा रही है वो इस्कूल अच्छा तो माना नहीं जाएगा हमारी संस्कृति की खिलाफ है खलफ है कि आह बच्चों को प्रोत्साहित करें उनको अंडा खाने की प्रहना दें या पृट्शाहित करें तो गलत ही हें ना आप और पढ़ने की अंडा का पृट्साहन पाने गए हैं कि पढ़ा ही पीड़ाइ बहुत अठी तो दोन्बर बन नहीं पुर बाल्व नहीं प गुरु जी दास इसलिए आपके गुरुकुल में पढ़ना चाहता है कि अध्यात में इसलिए क्योंकि जैसे आप हमारे भारत को आगे लेके जाए ठीक है बेटा लेकिन आप अभी कौन सी अक्षा में है तो बेटा आप आठीवी तक तो घर में पढ़ लो ना यहां पर जो ब होगे तो यह भी जो गलत रहा पर हैं आपके पिता जी मांस खाते हैं शरापी ते पहले इनकी शराम मांस आप छोड़वा देंगे अपने संसकार से और आप ठोड़ा सा पढ़ाई जो आपकी मां कहती है बेटा पढ़ो तो मापनी जगह सही भी है कि वो अपने बच्चों क अपने त THIS हो यह कि उत्सक of मुर्गी खारी हो मयह एपनी आपनीनश के तरह कि अभी रख लेते हैं ठीक है। headed तो म Girard मांस यह मैं खाती इतना ज़्यादा कि अदचे झाल्गी बच्चे देखे लैकई इतने आप Ihnen जो हत्या करते हैं बच्चे स्ट्रjo логलतए बच्क किसी का दर्द समझते हैं आप लोग बताहिए बड़े होके किसी का दर्द पर नी समझ रहे माइक भीचे कि मांस खाने वाली मैय से बात करा मैया खड़ी हो जाएंगे कि एतना मांस खाती हो क्यों बच्चे देखी कितना उन्हों को मन में कितना हुआ अगरुजी क्या इफितन का एंग कहाटे है मैं 1 डिन सब्सक्राइब हो backники शर्वी खाते हैं आप जो है अगर में सिती है वो ही चलेगे हैं सब मूर्ग है तो तुम भी मुरग रहा होगे पुराराद को दारूआँ पीपई के आते हैं बहुत कर दो, पुरा-पूरा कमरबास था, तीन कमरे हैं अधि में वहक्त कमरे में दाधा जी पीते हैं यह अब कुछ दिर बाद का नाम हम है यह अब लोग तो आप लोग तब रहे हैं शराब करनेंप्जें को चॉभर वहमें будिफ ने पॉरें होट यह तो बच्चे की खुशी के लिए दास भक्त ना मवली सुनता है तो भक्तों को गालिया देते हैं यह क्या लगा लिया यह बहुत गंदी-गंदी गाले देते दास सुपर्दास नहीं होता है अम अपना आप लोग यदी ठीक हो जाओ तो दादा दाधी की तो छोड़ दो हम आप बच्चों की खुशी के लिए क्या नहीं करते हैं और आपका बच्चा कितना अच्छा है कि आप लोगों को शराब मांस से दूर रखने की कोशिश कर रहा है देखिए बच्चा अपने माबाप से श्ट्रकल कर लड़ रहा है छोड़ दो हर बुरी चीज को और आप लो सब्सक्रणाar बाप हो तो पेटा सही भी बताएगा तो आप उसे गलत सिद्ख कर दोगे अरे भाई बाप हो पर हो तो गलत न कि बाप हो पर बाप होकर भी तुम्हारी जितनी बुद्धी उसके पास है उतनी तुम्हारे बाप के पास नहीं है बुद्धी कि तुम्हारा बाब भी अनपड मूरख एक नंबर का जो शराफ पीता है गुरुजी सारे घर में बड़ पिता जी नीचे सा लट्टू ओकों के गिर गिर के नालियों में पढ़ पढ़ के आते हैं बहुत गंदा लगता है दा इसको सही है रात लड़ा तुम्हारे वंश में कोई बहुत बड़ा पुन्य था किसी का केस ऐसा भक्त का जनम हो गया वरना तुम सब को यही बचाएगा नर्ग जाने से वरना तुम सीधे बहुत गंदी गंदी गालिया निकालते हैं यह सारे लड़ाई अपने भाईयों से लड़ाई करी हुई है सब से लड़ाई करते हैं और बहुत गंदी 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 गालिया निकालते हैं आप इनसे कहते गालिया मत निकाला करो किसी को और जैसे वह वाली नहीं वह बहुत वो गंदी गालिया उती है वो निकास तेंगे क्यों गंदी गालियां बोलते हो बच्चे सुनते हैं अच्छा प्रभापड़ेगा नहीं बोलता गुरुजी अच्छे शब्दों का बिटा बच्चों के साथ ना मरियादित रहना चाहिए जो आप कर रहे हैं उसका बहुत बड़ा प्रभाव बच्चों पर पड़ता है अच्छा और बुरा दौनो इसलिए थोड़ा मावाप को ना जिम्मदारी से रह ना चाहिए और शराप चोड़ देने से क्या फ़ता ह रहे है आप और मांस छोड़ने से म्हूखन हां यह हम तो नहीं KHाते मांस घृष भोह भी नहीं खाता बच्चा आपके घर में खाता है मांस उस still भी फो आपके अच्छे बच्चे आजकल कहां मिलते हैं बताओ कोई ऐसा बच्चा होता कोई करोड़ों में कोई एक बच्चा है ऐसा और आप लोग समझ रहे हैं उसकी कीमत नहीं समझ रहे हैं कि करोड़ों आपके दादा जी का भी कल्याण यही करेगा वह अपने पुन्य से तो नर्ख ही पाप से हैं ना आप लोग तो सुधर जाओ सही रहा पर चलो पिता को छोड़ो जलो वो तो बूढ़े हो गये कितनी उमर है ठीक है उमर है आप सुधरो गुरुजी सव दास सब के सामने कहना चाहता है कि अना दास अपना अपमान सहलेगा पर अपने गुरु का और अपने इस प्रदास मेरे प्यारे संतु का अपमान नहीं होने देगा बिल्कुल बहुत सुन्दर सही है पर आपको पढ़ना भी है ठीक है गुरुजी गुरुजी क्रिपे रख लिकुदा बोल तुदी हमने रख लेंगे रख लेंगे बिल्कुल रहो अभी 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 आजावा अभ बहुत बहुत धन्यवाद दास का ठीक है बच्चे का नाम लिख वाले ना जैश्री मन्न आरायन गुरुदिव जैश्री मन्न आरायन आपके चर्णों में ये दासन का कोठी कोठी परनाम मैं सम्